आज मैं आपको ऐसे पांच stocks बताने वाला हूं जो कि अंडर वैल्यूड है, यानी कि सस्ते में मिल रही है। और ये पांच स्टॉक पाँच सौ रुपये से भी कम में इसका शेयर प्राइस चल रहा है और एक का तो दो सौ रुपये से भी कम में चल रहा है। मैं बता दूं ये पांच stocks को निकालने के लिए मैंने दो पैरामीटर का यूज़ किया है, एक पी रेशियो और एक P E G ratio. P E ratio का आप लोग पता ही होगा, प्राइस टू अर्निंग रेशियो। अगर किसी कंपनी का पीई रेशियो पंद्रह से कम रहता है तो वो कंपनी अंडर वैल्यूड मानी जाती है, यानी कि सस्ते में मिल रही है। पर मैंने इसमें और एक इंक्लूड किया है पीईजी रेशियो। देखो पीई रेशियो ना प्राइस और अर्निंग को कैलकुलेट किया जाता है, पर पीईजी रेशियो में प्राइस, अर्निंग और ग्रोथ को भी इंक्लूड किया जाता है, यानी कि फ्यूचर के ग्रोथ को भी इसमें इंक्लूड किया जाता है पीईजी रेशियो में। अगर पीईजी रेशियो वन से कम है, इसका मतलब वो कंपनी आप लोग को सस्ते में मिल रही है। वैसे तो तेरह stocks लिख लेते हैं, बट मैंने पांच स्टॉक को पिक किया है जो कि फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसका बिजनेस भी काफ़ी अच्छा है। तो मैं एक एक करके हर कंपनी के बिजनेस के बारे में, कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बताऊंगा। और मैं बता दूं ये पांचों कंपनी ने पिछले एक साल में तगड़ा रिटर्न दिया है, इसलिए ये मिस मत करना। आप लोग वीडियो को अंत तक देखो, आप लोग को मजा आने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा जो सबसे पहला कंपनी है वो है कोल इंडिया। ये कंपनी का बिजनेस के बारे में बात करें तो ये कंपनी माइनिंग एंड प्रोडक्शन करती है कोल का, और इसका जो मेजर कंज्यूमर है वो पावर सेक्टर और स्टील सेक्टर है। कोल इंडिया का नाम तो आप लोग सुने ही होंगे। तो ये कंपनी कोल का बिजनेस करती है और ये कंपनी अभी भी हम लोग जो इसका शेयर प्राइस ट्रेड कर रहा है ना वो सस्ते में मिल रही है। बहुत सारे लोग एक साल में तो काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है ये कंपनी ने। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे एक साल में तो इतना रिटर्न दे दिया, अब क्या रिटर्न देगा, फिर भी ये कंपनी हम लोग को अभी सस्ते में मिल रही है। और ये कंपनी का एम है फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार पच्चीस लेकर छब्बीस तक में वन बिलियन टन कोल को प्रोडक्शन करना। तो ये कंपनी का चलो फंडामेंटल देखते हैं, ये कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है कि नहीं।
कोल इंडिया का फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो मार्केट कैपिटल देख सकते हैं three lakh two thousand crore का है। ये एक लार्ज कैप कंपनी है। स्टॉक पी देखो सेवन का है और यहाँ पर आप लोग देखो इंडस्ट्री पी ट्वेंटी वन का है। इंडस्ट्री पी से स्टॉक पी कम चल रहा है। अगर इंडस्ट्री पी से स्टॉक पी कम रहता है तो वो कंपनी अंडर वैल्यूड मानी जाती है। और यहाँ आर ओ सी ई देखो सिक्सटी फाइव परसेंट का, आर ओ ई देखो फिफ्टी थ्री परसेंट का। अगर किसी कंपनी का आर ओ सी ई और R O E fifteen percent से ज़्यादा रहता है तो वो कंपनी अच्छी मानी जाती है। पर यहाँ पर देखो काफ़ी ज़्यादा आर ओ सी और आर ओ ई है। और यहाँ पी ई जी रेशियो देखो जीरो पॉइंट फोर नाइन है। और मैंने जैसा कहा वन से नीचे रहता है तो वो कंपनी अंडर वैल्यूड मानी जाती है। और यहाँ डेप्ट देखो six thousand five hundred crore का है, net profit thirty seven thousand crore का है। कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी देखो जीरो पॉइंट जीरो एट है। अगर किसी कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी वन से कम रहता है तो वो अपनी डेप्ट को इजीली चुका सकती है। पर यहाँ देखो काफ़ी कम है, zero point zero eight, almost debt free company है। और यहाँ पर फ्री कैश फ्लो भी है कंपनी के पास one thousand seven hundred crore का। प्रमोटर होल्डिंग देखो सिक्सटी थ्री परसेंट की है। अगर किसी कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा रहता है तो वो कंपनी अच्छी मानी जाती है। और ये कंपनी डिविडेंड भी काफ़ी अच्छा देती है four point nine eight percent का। कंपनी का प्रोज और कॉन्स के बारे में बात करें तो प्रोज का मतलब होता है कंपनी की पॉजिटिव बातें, कॉन्स का मतलब होता है कंपनी की नेगेटिव बातें। नेगेटिव बातें तो कुछ है नहीं। प्रोज आप लोग वीडियो को पॉज करके यहाँ पर पढ़ सकते हैं, जैसे कि company is almost debt free, Stock is providing good dividend yield five percent और इसका आर ओ ई काफ़ी अच्छा है और कंपनी डिविडेंड भी काफ़ी अच्छा देती है। कंपनी का quarterly wise profit and loss देखोगे तो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में कंपनी को eight thousand six hundred forty crore का प्रॉफिट हुआ है और यहाँ पिछले साल के मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में देखोगे तो सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड करोड़ का हुआ था, यानी कि पिछले साल के क्वार्टर से इस साल क्वार्टर इसका ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है। कंपनी का profit and loss year on year देखोगे आप लोग तो कंपनी का जो प्रॉफिट है लगातार इंक्रीज हो रहा है, नेट प्रॉफिट हर साल इंक्रीज हो रहा है। कंपनी को हाईएस्ट प्रॉफिट हुआ है मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का। और इसका सबसे बड़ा खास बात देखो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, यहाँ देखो दो हज़ार तेईस में ट्वेंटी सेवन परसेंट का था जो कि बढ़कर थर्टी फोर परसेंट हो गया है दो हज़ार चौबीस में। अगर किसी कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ रहा है तो वो एक अच्छी बात होती है। ये कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग में कुछ खास चेंजेस हुआ नहीं है। एफ I eyes ने अपनी होल्डिंग को यहाँ पर थोड़ी सी घटाई है और डी आईज ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाई है और गवर्नमेंट भी अपनी होल्डिंग को बढ़ाई है zero point zero one percent.
ये कंपनी का शेयर प्राइस चार सौ नब्बे रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है और ये कंपनी ने पिछले एक साल में एक सौ पाँच परसेंट का रिटर्न दिया, यानी कि एक साल पहले जिसने भी एक लाख रुपए लगाए होते हैं तो आज उसके एक लाख दो लाख बन गए होते हैं, लगभग दुगना कर दिया होता पैसा। हमारा जो सेकंड कंपनी है वो है जनरल इंश्योरेंस कंपनी। ये कंपनी का बिजनेस के बारे में बात करूँ तो ये इंडिया की लार्जेस्ट री इंश्योरेंस कंपनी है। आप लोग अक्सर इंश्योरेंस कंपनी का नाम सुने होंगे, बट ये री इंश्योरेंस कंपनी है, मतलब कि इंश्योरेंस कंपनी का भी ये इंश्योरेंस करती है और ये कंपनी को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हेल्प करती है। तो चलिए ये कंपनी का एक बार फंडामेंटल्स देख लेते हैं, ये कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है कि नहीं।
जनरल इंश्योरेंस का फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो मार्केट कैपिटल सिक्सटी थाउजेंड करोड़ का है। ये लगभग लार्ज कैप कंपनी है और यहाँ पर स्टॉक पी देखो नाइन का है, इंडस्ट्री पी फोर्टी टू का है। इंडस्ट्री पी से स्टॉक पी काफ़ी कम है, ये भी अंडर वैल्यूड स्टॉक है। आर ओ सी देख सकते हैं, आर ओ ई देख सकते हैं। और मैं एक बार आप लोग को क्लियर कर दूँ, देखो स्टॉक पी फिफ्टीन से नीचे रहता है तो अंडर वैल्यूड मानी ही जाती है। उसके साथ ही साथ है ना इंडस्ट्री पी से भी कंपेयर किया जाता है। अगर इंडस्ट्री पी से स्टॉक पी कम रहता है तो उसे भी अंडर वैल्यूड माना जाता है। फिर यहाँ पर आप लोग पी ई जी रेशियो देखो वन से कम है, यहाँ डेप्ट जीरो है, net profit six thousand four hundred nineteen crore का है, डेप्ट टू इक्विटी भी जीरो है। ये company almost debt free company है, कर्ज मुक्त कंपनी है। कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो भी है इलेवन थाउजेंड करोड़ का। और यहाँ प्रमोटर होल्डिंग देखो काफ़ी ज़्यादा है एटी फाइव परसेंट की। और यहाँ डिविडेंड भी काफ़ी अच्छा देती है ये company two point zero seven percent. Company का प्रोज और कॉन्स के बारे में बात करें तो प्रोज देख सकते हैं, company is almost debt free. और कॉन्स के बारे में देख सकते हैं पुअर सेल्स ग्रोथ है one point three zero percent का पास्ट फाइव ईयर्स में। और company has low return on equity ten percent over last three years में। कंपनी का क्वार्टरली वाइज आप लोग प्रॉफिट एंड लॉस देखोगे तो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में कंपनी को फिफ्टीन हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। और उसके पिछले साल देखोगे तो आप लोग दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में कंपनी को वन थाउजेंड वन हंड्रेड करोड़ का हुआ था प्रॉफिट।
तो यहाँ पर देख सकते हैं पिछले साल के क्वार्टर से इस साल क्वार्टर कंपनी को अच्छा प्रॉफिट हुआ है और इसका एक और क्वार्टर आने वाला है। देखो यहाँ नीचे लिखा है अपकमिंग रिजल्ट डेट अट्ठाईस मई को, जो कि मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का होगा। ये कंपनी का year on year profit and loss देखोगे तो आप लोग कंपनी को सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट होने वाला है मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, क्योंकि देखो दो हज़ार तेईस में मार्च में कंपनी को छः हज़ार तीन सौ करोड़ का प्रॉफिट हुआ था और यहाँ जो टी टी एम लिखा है ना, यहाँ पर इसको सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट हो गया है। मतलब पिछले साल से इस साल कंपनी को प्रॉफिट ऑलमोस्ट हाई हो गया है और एक क्वार्टर अभी और आना बाकी है जो कि अट्ठाईस मई को आएगा। अट्ठाईस मई के बाद ये कंपनी को सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट होने वाला है। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो प्रमोटर्स की होल्डिंग में कोई खास चेंज हुआ नहीं है। एफ I eyes का होल्डिंग देखो तो एफ एफ आईज ने अपनी होल्डिंग को घटाई है, डी आईज ने भी अपनी होल्डिंग को यहाँ पर घटाई है।
ये कंपनी का share price three hundred forty two rupees के आसपास ट्रेड कर रहा है और ये कंपनी ने पिछले एक साल में सत्तानवे परसेंट का रिटर्न दिया है, सत्तानवे ऑलमोस्ट डबल कर दिया है पैसे को। हमारा जो थर्ड कंपनी है वो है O N G C. O N G C का बिजनेस के बारे में बात करें तो ये इंडिया की largest crude oil and natural gas company है और इसका इंडिया डोमेस्टिक प्रोडक्शन में इकहत्तर परसेंट का कंट्रीब्यूशन है और ये कंपनी का जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू क्रूड ऑयल से आता है सेवेंटी परसेंट का। तो चलिए ये कंपनी का फंडामेंटल्स को देख लेते हैं।
ओ एन जी सी का फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो मार्केट कैपिटल देख सकते हैं three lakh fifty two thousand crore का है। ये भी एक लार्ज कैप कंपनी है। स्टॉक पी सेवन का है, इंडस्ट्री पी फिफ्टीन का है। इंडस्ट्री पी से स्टॉक पी कम है, यानी ये कंपनी का शेयर प्राइस हम लोग को अंडर वैल्यूड मिल रही है। आर ओ सी और आर ओ ई दोनों फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा है, पी ई जी वन से कम है, डेप्ट one lakh fifty three thousand crore का है, नेट प्रॉफिट फिफ्टी सेवन करोड़ का है, डेप्ट to equity zero point four five है, यानी, यानी कि ये कंपनी अपने कर्ज को इजीली चुका सकती है। कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो भी पड़ा हुआ है फोर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का। प्रमोटर होल्डिंग फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है। डिविडेंड यील्ड भी कंपनी काफ़ी अच्छा है इसका four point zero three percent का। कंपनी का प्रोज और कॉन्स के बारे में बात करें तो कंपनी का प्रोज आप लोग वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं और कॉन्स कंपनी का एक भी नहीं है। मतलब कॉन्स के बारे में बात करें तो इस कंपनी में एक भी कॉन्स नहीं है, नेगेटिव पॉइंट एक भी नहीं है। ये कंपनी का quarterly wise profit and loss देखोगे तो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में कंपनी को eleven thousand five hundred crore का प्रॉफिट हुआ है और उसके पिछले साल देखोगे तो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में कंपनी को six thousand four hundred crore का हुआ था। मतलब कि पिछले साल के क्वार्टर से इस साल के क्वार्टर में कंपनी को काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है। और ये कंपनी का year on year profit and loss देखोगे तो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में कंपनी को हाईएस्ट प्रॉफिट हुआ है फिफ्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का। मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में कंपनी को थर्टी टू थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, फिर उसके बाद सबसे हाईएस्ट हुआ है मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। और यहाँ देखो इस कंपनी का भी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पर बढ़ा है, तेईस में बारह परसेंट का था, चौबीस में सोलह परसेंट का हो गया है। ये कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग में कुछ खास चेंजेस हुआ नहीं है। एफ I eyes ने अपनी होल्डिंग को यहाँ पर घटाई है और डी I eyes ने अपनी होल्डिंग को यहाँ पर बढ़ाई है और इसमें गवर्नमेंट की भी होल्डिंग है।
ये कंपनी का share price two hundred eighty rupees के आसपास ट्रेड कर रहा है और ये कंपनी ने पिछले एक साल में सेवेंटी परसेंट का रिटर्न दिया है। हमारा जो फोर्थ कंपनी है वो है एल टी फूड्स। ये कंपनी का बिजनेस के बारे में बात करूं तो ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है राइस फूड प्रोडक्ट, खासकर बासमती राइस में। और ये कंपनी का कुछ ब्रांड है जिसका नाम आप लोग सुने ही होंगे, जैसे दावत हो गया, रॉयल हो गया, इसके एक ब्रांड है।
और इसका जो मार्केट शेयर है बासमती राइस में हमारे इंडिया में थर्टी परसेंट का है। ये कंपनी का ग्लोबल में भी अच्छा प्रेजेंस है, अमेरिका में फिफ्टी परसेंट का मार्केट शेयर है बासमती राइस में। तो चलिए ये कंपनी का फंडामेंटल्स को देखते हैं।
एल टी फूड्स का फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो मार्केट कैपिटल देख सकते हैं seven thousand four hundred crore का है। ये एक तरह से बोल सकते हैं स्मॉल कैप कंपनी है। स्टॉक पी ट्वेल्व का है, इंडस्ट्री पी थर्टी एट का है। इंडस्ट्री पी से स्टॉक पी काफ़ी कम है, यानी ये कंपनी का शेयर प्राइस हम लोग को अंडर वैल्यूड मिल रहा है। आर ओ सी और आर ओ ई देख सकते हैं फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा है। डेप्ट नाइन हंड्रेड सेवनटीन करोड़ का है। नेट प्रॉफिट five hundred ninety eight crore का है। पीईजी रेशियो वन से कम है। डेप्ट टू इक्विटी वन से कम है, यानी कि ये कंपनी अपनी कर्ज को चुका सकती है। कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो भी है फाइव हंड्रेड फिफ्टी सिक्स करोड़ का। और यहाँ पर देखो कंपनी का dividend yield zero point two two percent है और यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है। कंपनी का प्रोज और कॉन्स के बारे में बात करें तो company has reduce डेप्ट, कंपनी ने अपने कर्ज को कम किया है और यहाँ good profit growth thirty five percent C A G R over last five years में। और यहाँ कॉन्स के बारे में बात करें तो promoters holding decrease over last three years five point eight one percent, five point eight one percent promoter जो है डिक्रीज हुआ है लास्ट तीन साल में। कंपनी का quarterly wise profit and loss देखोगे आप लोग तो यहाँ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में एक सौ पचास करोड़ का प्रॉफिट हुआ है और उसके पिछले साल देखोगे तो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में कंपनी को एक सौ बत्तीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। और ये कंपनी का year on year profit and loss देखोगे आप लोग तो यहाँ पर देखो कंपनी को सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट हुआ है पाँच सौ अट्ठानवे करोड़ का और कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है दो हज़ार तेरह से लगातार इंक्रीज हो रहा है। ये कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग में कुछ खास चेंजेस हुआ नहीं है। एफ I eyes ने अपने पैसे को यहाँ से निकाला है और डी आईज ने भी अपने पैसे को यहाँ से निकाला है।
कंपनी का share price two hundred fifteen rupees के आसपास ट्रेड कर रहा है और ये कंपनी ने पिछले एक साल में थर्टीन परसेंट का रिटर्न दिया है। हमारा जो फिफ्थ एंड लास्ट कंपनी है वो है I O C L, Indian Oil Corporation Limited. ये कंपनी का बिजनेस के बारे में बात करूं तो ये कंपनी इंडिया की लार्जेस्ट रिफाइनिंग कंपनी है और ये मार्केट लीडर है oil refining and petroleum sector में। तो चलिए ये कंपनी का फंडामेंटल्स को देखते हैं।
आई ओ सी एल का फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो market capital two lakh thirty six thousand crore का है। ये भी एक लार्ज कैप कंपनी है। स्टॉक पी फाइव का है, इंडस्ट्री पी सेवन का है, इंडस्ट्री पी से स्टॉक पी कम है। आर ओ सी देख सकते हैं twenty one, R O E twenty five percent का है, वन से कम है पी ई जी रेशियो। डेप्ट one lakh thirty two thousand crore का है और यहाँ net profit forty three thousand forty three thousand crore का है। कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो भी है थर्टी फोर थाउजेंड करोड़ का और यहाँ डेप्ट टू इक्विटी वन से कम है, अपने कर्ज को इजीली चुका सकती है। डिविडेंड भी काफ़ी अच्छा देती है, थ्री परसेंट का यहाँ पर डिविडेंड यील्ड है और प्रोमोटर का होल्डिंग फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है। कंपनी का प्रोज और कॉन्स के बारे में बात करें तो, तो प्रोज को आप लोग वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं और कॉन्स एक भी नहीं है। ये कंपनी का quarterly wise profit and loss के बारे में बात करें तो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में कंपनी को फाइव थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट हुआ था और उसके पिछले साल देखोगे तो आप लोग दस हज़ार करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, यानी पिछले साल के क्वार्टर इस साल क्वार्टर कंपनी को कम प्रॉफिट हुआ है। और ये कंपनी का year on year profit and loss देखोगे आप लोग तो यहाँ पर देखो कंपनी को सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट हुआ है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है फोर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का।
और यहाँ पर देखो सबसे बड़ा रीज़न है यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन का, यहाँ चार परसेंट था दो हज़ार तेईस में, जो कि बढ़कर सीधा दस परसेंट हो गया। ये कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखोगे आप लोग तो प्रमोटर्स में कुछ खास चेंजेस हुआ नहीं है। एफ I eyes ने अपने पैसे को यहाँ से निकाला है, डी आईज ने यहाँ पर अपने पैसे को डाला है। और यहाँ पर देख सकते हैं गवर्नमेंट की भी होल्डिंग है काफ़ी अच्छा नाइनटीन परसेंट का।
ये कंपनी का शेयर प्राइस एक सौ सरसठ रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है और ये कंपनी ने पिछले एक साल में चौरानवे परसेंट का रिटर्न दिया है। मैंने आपको टोटल पांच stocks बताए जो कि आप लोग को सस्ते में मिल रही है। बट मैं आप लोग को एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ, ये वीडियो सिर्फ एडुकेशन पर्पस के लिए। शेयर में इन्वेस्ट करने से पहले एक बार खुद से research जरूर करें और शेयर में इन्वेस्ट कर रहे हो तो सिर्फ अपने रिस्क पर करें। ये मेरा कोई भी बाई और सेल एडवाइस नहीं था। I hope मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में।